तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आप सभी लोगों को ये न्यूज़ ज़रूर पता होगी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन कर दिया है मैन्युफैक्चर करने से, सेल्स करने से एंड यूज़ करने से। और ये सारी चीज़ें देखने के बाद बहुत सारे इन्वेस्टर्स काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड है पेपर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ के ऊपर। तो आज हम इस वीडियो में उन्हीं छः स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो लास्ट नंबर का स्टॉक है उसे पर्सनली मैं बहुत समय से फॉलो कर रहा हूँ एंड आई थिंक कि आने वाले टाइम पे वो एक अच्छा रिटर्न देगा, क्योंकि स्टॉक फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो अगर आप भी उन स्टॉक्स के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देख सकते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देन सबसे पहले नंबर पर जो हमारा स्टॉक आता है वो है हमारा पुदुमजी पेपर प्रोडक्ट्स लिमिटेड। ये कंपनी पेपर का प्रोडक्शन करती है, स्मॉल कैप कंपनी है। कंपनी का प्राइस आप देख पा रहे हैं ऑलमोस्ट मात्र छत्तीस रुपए का शेयर है। बात करते हैं कंपनी के कुछ फाइनेंशियल्स के बारे में। रेवेन्यू वाइजली अगर देखा जाए तो कंपनी का ग्रोथ कम देखने को मिल रहा है, बट अगर आप बात करें नेट इनकम की तो वो कंसिस्टेंटली आपको बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, which is a great sign. आप जैसे कि देख पा रहे हैं मार्केट शेयर भी as compare to the industry level अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है और नेट इनकम भी। हालांकि रेवेन्यू में थोड़ा सा और काम करने की जरूरत है और मे बी आने वाले टाइम पे ये इसको भी ब्रेकआउट कर ले। देन बात करते हैं कंपनी के कैश फ्लो के ऊपर, तो वो भी आपको सिग्निफिकेंटली बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है और अभी के टाइम पे आप जैसे कि देख पा रहे हैं 82 करोड़ का कंपनी के ऊपर कैश फ्लो है। As compare to the industry level company अच्छी तरीके से ग्रो कर रही है अपने कैश फ्लो को। देन बात करते हैं कंपनी के होल्डिंग्स के ऊपर, तो यहाँ पे लगभग 71% की होल्डिंग आपको प्रमोटर्स की देखने को मिल रही है, which is the great sign for the small cap company. Mutual fund and DII ने कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करी है, फॉर इन्वेस्टर्स की इन्वेस्टमेंट आपको देखने को मिल रही है 0.4% की। बात करते हैं रिटेल इन्वेस्टर्स की, तो उनके लगभग 28% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि प्रमोटर्स ने अपनी कंपनी पे काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट निभाया है और इसको देखते हुए मे बी आने वाले टाइम पे हमें कुछ अच्छा देखने को मिल सकता है इस कंपनी के ऊपर। बात करते हैं कंपनी के चार्ट पैटर्न के ऊपर, तो लास्ट वन ईयर का आप जैसे कि देख पा रहे हैं चार्ट, ऑलमोस्ट कंपनी ने लास्ट वन ईयर में नेगेटिव सेंटिमेंट दिखाया है, अप्स एंड डाउन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। बात करते हैं लास्ट फाइव ईयर्स की, तो ऑलमोस्ट 32% का रिटर्न देखने को मिल रहा है। अगर आप मैक्स चार्ट पैटर्न देखें तो ऑलमोस्ट 129% का रिटर्न देखने को आपको मिल रहा है। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा अप्स एंड डाउन देखने को मिल रहे हैं। बट अगर आप बात करें लॉकडाउन के बाद से, तो कंपनी ने काफ़ी अच्छा एक मोमेंटम दिखाया है। ग्यारह रुपये का शेयर ऑलमोस्ट आज के टाइम पे छत्तीस रुपये पे ट्रेड कर रहा है, which is a great sign. और आने वाले टाइम पे आप शायद इस स्टॉक को कंसिडर करें। बात करते हैं अपने 52 वीक हाई के मुकाबले, आप जैसे कि देख पा रहे हैं अभी के टाइम पे ये स्टॉक ऑलमोस्ट 20% के डिस्काउंट पे ट्रेड कर रहा है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में जगह देना चाहते हैं। आप चाहें तो इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं। हालांकि मैं जितने भी स्टॉक बताऊंगा, अगर आप उनमें से किसी भी स्टॉक के ऊपर पर्टिकुलरली वीडियो चाहते हैं, उनकी डिटेल एनालिसिस चाहते हैं, तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा।
बट अभी मैं क्विकली सारे स्टॉक्स को वन बाय वन आपको बताने की कोशिश करूँगा। Then बात करते हैं हमारे सेकंड स्टॉक के बारे में। तो हमारा सेकंड स्टॉक जो है वो है ओरिएंट paper industry लिमिटेड। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं कंपनी का share price almost twenty four rupees का चल रहा है। बात करते हैं कंपनी के वर्क की, तो ये भी पेपर प्रोडक्शन का काम करती है। बात करते हैं सीधा फाइनेंशियल्स के ऊपर। तो आप जैसे कि देख पाएँगे कंपनी ने अपने रिवेन्यू को थोड़ा सा यहाँ पे अप्स एंड डाउन देखने को मिल रहा है और यहाँ से 2019 के कंपैरिजन में यहाँ पे आपको डाउनफॉल ही आता हुआ देखने को मिल रहा है। हालाँकि मार्केट शेयर को कंपनी ने इंक्रीज किया है, बट हमारा जो मेनली फोकस होना चाहिए वो रेवेन्यू एंड नेट इनकम पे होना चाहिए और नेट इनकम भी कंपनी का माइनस में जाता हुआ देखने को मिल रहा है। बात करते हैं कंपनी के कैश फ्लो के ऊपर, तो वो भी कंपनी का माइनस में जाता हुआ देखने को मिल रहा है। तो ऑल द साइन यहाँ पे आपको नेगेटिव देखने को मिल रहा है। बात करते हैं होल्डिंग्स की, तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको 38% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। म्यूचुअल फंड की होल्डिंग 8% की देखने को मिल रही है। डी I N लगभग कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करी है। फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें तो ऑलमोस्ट आपको 2.5% की इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रही है। रेस्ट आपको रिटेलर देखने को मिल रहा है लगभग 49%। तो ये भी आप कह सकते हैं थोड़ा ओवरऑल वीक चार्ट देखने को मिल रहा है अगर आप बात करें होल्डिंग्स के ऊपर केवल। देन बात करते हैं कंपनी के चार्ट ओवरव्यू के बारे में। तो यहाँ पे आप जैसे कि देख पा रहे हैं लास्ट वन ईयर की अगर आप बात करें तो ऑलमोस्ट 19% का आपको डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। लास्ट फाइव ईयर्स की बात करें तो 12% का। एंड अगर आप मैक्स चार्ट पैटर्न देखेंगे इनका तो इन्होंने काफ़ी बड़ा यहाँ पे रिटर्न दिया है। आप जैसे कि देख पा रहे हैं शेयर यहाँ पे लिस्ट हुआ था ऑलमोस्ट 0.17 पे सन 2000 में, और तब से लेकर आज तक आप जैसे कि देख पा रहे हैं ऑलमोस्ट तेरह हज़ार परसेंट का कंपनी ने रिटर्न दिया है। तो ऑलरेडी आप कह सकते हैं एक multibagger स्टॉक है। आप अगर कंसिडर करना चाहे तो कर सकते हैं। हालाँकि मैं पर्सनली स्टॉक के प्रति अभी जाने के लिए कंफर्टेबल नहीं हूँ। तो हमारा अगला स्टॉक है आंध्रा पेपर लिमिटेड। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं ये कंपनी भी पेपर प्रोडक्शन का काम करती है। बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर, तो ये कंपनी पर्सनली फाइनेंशियल रूप में काफ़ी ज़्यादा मेरे को ठीक ठाक देखने को मिल रही है। कंसिस्टेंटली कंपनी ने अपने रेवेन्यू को इंक्रीज किया है। हालांकि यहाँ पे थोड़ा सा एक डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, बट आने वाले टाइम पे मे बी इसे कंपनी इंक्रीज करेगी। अगर आप लास्ट फाइव ईयर्स को कंपेरिजन करें तो revenue, net income, market share तीनों में ही कंपनी ने इंडस्ट्री को बीट किया है, जो कि काफ़ी बड़ी बात होती है। बात करते हैं नेट इनकम की, तो वो भी एक काफ़ी अच्छी तरीके से कंपनी ग्रो कर रही है। हालांकि 2021 में माइनस में जाता हुआ देखने को मिल रहा था, बट अगेन उसे कम बैक करा जा रहा है 2022 में, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। देन इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के कैश फ्लो की, तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं कैश फ्लो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था, बट अगेन कंपनी ने अपने ऑपरेशंस में पैसा लगाना चालू किया और अभी के टाइम पे थोड़ा सा डाउन देखने को मिल रहा है, बट स्टिल कंपनी का कैश फ्लो पॉजिटिव में है। देन इसके अलावा अगर हम जानना चाहें कंपनी के होल्डिंग्स के ऊपर, तो 72% की होल्डिंग प्रमोटर्स की देखने को मिल रही है, ऑलमोस्ट साढ़े आठ परसेंट की होल्डिंग म्यूचुअल फंड की, डी I I की zero point four percent, foreign investor zero point two percent, retailers की होल्डिंग ऑलमोस्ट एटीन परसेंट की देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं kind of strong holding pattern आपको देखने को मिल रहा है प्रमोटर्स का। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि अगर आप चाहें, अगर आपका व्हील पावर सजेस्ट करता है, कंपनी के एनालिटिक्स आप चेक करिए अच्छे से, अगर आप फिर चाहते हैं तो इस कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। कंपनी के लास्ट वन ईयर के रिटर्न की अगर हम बात करें तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी फाइव परसेंट का रिटर्न दिया है। लास्ट फाइव ईयर्स के रिटर्न की बात करें तो यहाँ पे लगभग ना के बराबर रिटर्न है। बात करते हैं कंपनी के मैक्स रिटर्न की, तो कंपनी लिस्ट हुई थी ऑलमोस्ट चौबीस रुपये में और अभी के टाइम पे ऑल टाइम हाई बनाया था लगभग छः सौ रुपये का। तो कंपनी ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को प्रोवाइड करे हैं।
आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आप इस कंपनी में जाने के लिए कंफर्टेबल है तो आप जा सकते हैं। पर्सनली मैं नहीं जाना चाहता। बात करते हैं हमारे नेक्स्ट कंपनी के ऊपर तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं, यह हमारी कंपनी है West Coast Paper Mills Limited. ये कंपनी क्या करती है, पेपर प्रोडक्शन का काम करती है। बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर तो एवरी सिंगल ईयर कंपनी ने अपने रेवेन्यू को ट्रिमेंडसली काफ़ी अच्छी तरीके से इंक्रीज किया है, which is the very great sign for the company. बात करते हैं नेट इनकम की, तो वो भी कंपनी का सिग्निफिकेंटली बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। हालांकि 2021 में ये माइनस में गया था, बट अगेन उसे कम बैक कराया कंपनी ने, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। As compare to the industry level, last five years से कंपनी ने revenue, net income and market share तीनों में ही इंडस्ट्री को बीट किया है। देन अगर हम बात करें कंपनी के कैश फ्लो की, तो वो भी कंपनी सिग्निफिकेंटली इंक्रीज कर रही है। हालांकि यहाँ पे डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। इट मीन्स कि कंपनी ने अपने डेप्ट को क्लियर किया है या फिर अपने ऑपरेशंस में पैसा खर्च किया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात होती है। बात करते हैं कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग के ऊपर, तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं ऑलमोस्ट 56% की प्रमोटर्स की होल्डिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी मानी जाती है। म्यूचुअल फंड की होल्डिंग ऑलमोस्ट 8% की देखने को मिल रही है, 0.8% DII देखने को मिल रहे हैं आपको। इसके अलावा बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की, तो ऑलमोस्ट आपको यहाँ पे 2% की फॉरेन इन्वेस्टर्स की होल्डिंग देखने को मिल रही है। रेस्ट आपको रिटेलर देखने को मिल रहा है लगभग 38%। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं kind of good holding pattern आपको देखने को मिल रहा है as a small cap company अगर आप इसे कंपेयर करें तो। बात करते हैं कंपनी के चार्ट पैटर्न के बारे में, तो लास्ट वन ईयर में आप जैसे कि देख पा रहे हैं थर्टी परसेंट का कंपनी ने रिटर्न दिया है। लास्ट फाइव ईयर्स की बात करें तो कंपनी ने ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट का रिटर्न दिया है। और मैक्स चार्ट पैटर्न की बात करें तो कंपनी ने ऑलमोस्ट थ्री थाउजेंड परसेंट का रिटर्न दिया है, which is the very good return for the investor. मतलब इस कंपनी ने भी अपने इन्वेस्टर्स को काफ़ी अच्छे रिटर्न्स प्रोवाइड किए हैं। ऑल दो आपके ऊपर चॉइस है कि आप क्या चाहते हैं इस कंपनी से कितना अच्छे रिटर्न्स और वसूल सकते हैं। ऑल दो इट्स योर चॉइस कि आप क्या इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूँ तो मैं स्टॉक के लिए इंतजार कर रहा हूँ कि कोई एक अच्छी सी डिप देखने को मिले एंड देन मैं उस समय में स्टॉक को बाय कर सकूँ। आप मुझे बताइएगा कि आपकी क्या चॉइस है। देन बात करते हैं हमारे अगले स्टॉक के ऊपर, तो वो है हमारा इमामी पेपर मिल्स। कंपनी की बात करें तो कंपनी पेपर प्रोडक्शन का काम करती है ये भी। बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर, तो कंपनी एवरी सिंगल ईयर अपने रेवेन्यू को इंक्रीज कर रही है। सेम वही चीज़ इनके नेट इनकम में भी आपको देखने को मिल रहा है, which is a great sign. जहां 2020 में माइनस में जाता हुआ देखने को मिल रहा था, अब लगभग वो 114 करोड़ की हो चुकी है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। लास्ट फाइव ईयर्स में अगर कंपैरिजन करा जाए इंडस्ट्री से, तो रेवेन्यू, नेट इनकम और मार्केट शेयर तीनों में ही कंपनी ने बीट किया इंडस्ट्री को, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बात करते हैं कंपनी के कैश फ्लो की, तो वो भी सिग्निफिकेंटली बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात हो जाती है। बट अगर हम बात करें कंपनी के चार्ट पैटर्न के ऊपर, तो आप जैसे कि देख पा रहे लास्ट वन ईयर में आपको माइनस में देखने को मिल रहा है fourteen percent. Last five years की बात करें तो फोर परसेंट माइनस में। मैक्स की बात करें तो आपको यहाँ पे लगभग फोर परसेंट का डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। इट जस्ट बिकॉज क्योंकि कंपनी अभी के टाइम पे रिसेंटली ही मार्केट में आई है। इट जस्ट बिकॉज क्योंकि कंपनी अभी रिसेंटली ही मार्केट में आई है। बट मैं ये यकीन से कह सकता हूँ कि आने वाले टाइम पे कंपनी का काफ़ी ब्राइट फ्यूचर है, क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल्स एंड फाइनेंशियल्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो आप मुझे बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं स्टॉक के बारे में। पर्सनली बोलूँ मैं थोड़ा सा इसमें और रिसर्च करना भी चाहता हूँ। बात करते हैं मेरे फेवरेट एंड लास्ट कंपनी के ऊपर, तो वो है हमारे JK papers limited. I hope आप में से काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स ने इसके ऊपर नाम सुना हो। कंपनी बेसिकली पेपर प्रोडक्शन का काम करती है।
बात करते हैं अगर हम कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर तो एवरी सिंगल ईयर कंपनी ने काफ़ी अच्छे यहाँ पे रेवेन्यू अर्न करा है, आप जैसे कि देख पा रहे होंगे। बात करते हैं नेट इनकम के ऊपर तो उसे भी कंपनी ट्रिमेंडसली ग्रो कर रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है और 2022 में काफ़ी अच्छा रेवेन्यू ग्रोथ दिखाया है। और सेम वही चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है as compare to the industry level revenue net income and market share तीनों में ही कंपनी ने इंडस्ट्री को बीट किया है। कैश फ्लो की बात करें तो वो यहाँ पे आपको जो प्लस में था वो आप माइनस में जाता हुआ देखने को मिल रहा है। आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ये बेसिकली इस वजह से दिखाई देता है जब कंपनी अपने आप को ग्रो कर रही होती है, अपने आप को एक्सपेंड कर रही होती है, तो वो लोन वगैरह काफ़ी अलग अलग जगहों से पैसे की बोरोइंग करती है और उस वजह से उनका कैश फ्लो माइनस में दिखाता है। तो इसके लिए आपको घबराने की जरूरत नहीं है। लॉन्ग टर्म में कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छे हैं, कंपनी अच्छा रेवेन्यू अर्न कर रही है, तो इस पर आपको फोकस करना है। अगर इसमें आपको कोई गलती देखने को मिलती है तब आप इस शेयर से एग्जिट कर सकते हैं। बात करते हैं अगर हम कंपनी के यहाँ पे चार्ट पैटर्न के ऊपर, तो आप लास्ट वन ईयर में 39% का रिटर्न देखने को मिल रहा है। लास्ट फाइव ईयर्स की बात करें तो ऑलमोस्ट 200% का रिटर्न देखने को मिल रहा है। एंड अगर आप मैक्स रिटर्न्स की बात करें तो ऑलमोस्ट 400% का रिटर्न आपको देखने को मिल रहा है। कंपनी लिस्ट हुई थी सन 2005 में और अभी तक कंपनी सिग्निफिकेंटली यहाँ पे आपको कंटिन्यूसली ग्रोथ दिखा रही है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। लॉन्ग टर्म के लिए बेशक होल्ड कर सकते हैं, बट अभी के टाइम पे मैं कहना चाहूँगा कि अभी बाय मत करिएगा, आप इसमें वेट करिए, एक अच्छा सा डिप मिलते ही आप इसमें बाय कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि जैसे ही ये स्टॉक एक अच्छी पोजीशन पे आता है मैं आपको उसकी वीडियो जरूर प्रोवाइड करूँगा। सो जल्दी मिलते हैं ऐसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थोड़ा सा और समय इन्वेस्टमेंट को देने के लिए। तो मेरी ये आई ई एक्स वाली वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आने वाले टाइम पे ये स्टॉक एक मोनोपोली नहीं रहेगा। इसके पीछे का रीज़न क्या है वो इस वीडियो में शेयर है, तो प्लीज़ इस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। सो जल्दी मिलते हैं ऐसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।